Welcome back to my YouTube channel SBI Life Insurance Advisor इस channel के मार्धन से आप सभी को SBI Life Insurance के policies के बारे में जानकारी दी जाती है इस वीडियो में आप सभी को SBI Life Insurance के एक ऐसे saving plan के बारे में जानकारी दी जाएगी जिसके तरह यदि आप लगातार 7 सालों तक परती वर्स 30,000 रुपे का बुक्तान करते हैं तो policy term के पूरा होने पर गारंटी के साथ आपको 3,58,800 रुपे का बुक्तान किया जाता है इस saving plan की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इस policy को लेते समय आपको किसी भी तरीकी का medical जाच करवाने की जरूरत नहीं पढ़ती आपको जो भी जांका भी दी जाएगी SBI Life Insurance के official website के माध्यम से दी जाएगी तो बने रही है मेरे इस वीडियो पर सुरू से अंतक आगे बढ़ने से पहले आप सभी से बिनती है कि यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए है और मेरे वीडियो को first time देख रहे हैं तो मेरे इस वीडियो को like करें, channel को subscribe करें और bell icon को जरूर दबा दे है ताकि मेरे द्वारा बना गए वीडियो का update आपको आसानी से मिल सके तो चलिए start करते हैं सबसे पहले SBI Life Insurance के official website जिसका link sbilife.co.in को open कर लेंगे website open करने के बाद जब हम थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर हमें कुछ options मिल जाता है जिसके अंदर एक option जिसका नाम financial security है इसके नीचे दिये हुए no more वाले option पर हमें click करना है हमारे सामने एक नयव विंडो ओपन हो जाता है इस नयव विंडो में हमें SBI Life Insurance के सभी से भी product के विसे में जानकारी दी गई है जब हम थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर हमें दूसरे नंबर पर SBI Life New Smart समरिधी का option बिलता है जिस पर हम click करेंगे हमारे सामने एक नयव पेज ओपन हो जाएगा इस नयव पेज में हमें New Smart समरिधी product के विसे में पूरी जानकारी मिल जाती है इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जिस policy के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ उसका नाम SBI Life New Smart समरिधी product है SBI Life insurance अपने हरे product के लिए अपने page पर एक calculator देता है जिसके माध्यम से मैं आपको calculate करके दिखाऊँगा तो किर्प्या करके यहां से मेरे वीडियो को ध्यान पूर रख देखें ताकि आप calculator पर यूज़ करना सीचिए और अपने लिए एक बहतरीन विकल पर चुनाओ कर सके हैं इस page में जब हम थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं तो यहां पर हमें एक option मिलता है calculate here हमें इस option पर click करना है नीचे हमारे पास calculator open हो जाता है इस calculator में हम name वाले box में अपना main type कर देंगे और date of birth वाले box से हम अपना date of birth select कर लेंगे यहां हमें इस calculator में बताए गया है कि इस policy का policy तरफ 15 साल तक का होता है और इस policy के तरफ आपको premium का बुक्तान 7 सालों तक करना होता है यहां हमें annual premium के बारे में जानकारी दी गई है कि इस policy के तरफ आप कम से कम परतेग वर्स 12,000 रुपे और अधिक स्यादे 75,000 रुपे premium का बुक्तान कर सकते हैं इस वीडियो में हम 30,000 रुपे की बात कर रहे हैं इसलिए यहां पर हम annual premium वाले option को 12,000 से 30,000 रुपे का कर देंगे उसके बाद नीचे दिये हुए calculate वाले option पर click कर देंगे हमारे सामने success का message आता है इस message को हम लोज करते हैं right hand side में हमे calculation मिल जाता है यहां पर हमें बताया है कि यदि policy holder जिसकी उम्रे 36 साल है वह लगातार 7 सालों तक 30,000 रुपे premium का बुक्तान करता है तो उसके उपर लगातार 15 सालों तक 2,7,600 रुपे का बीमा चलता रहेगा उस condition में policy holder के नोमनी को death benefit के रूप में कम से कम 2,7,600 रुपे का बुक्तान किया जाएगा policy term हमारा 15 साल का है और जब policy term पूरा हो जाता है तो maturity benefit के रूप में guarantee 3,58,800 रुपे का बुक्तान किया जाएगा देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने जो calculation किया गया है SBI Life Insurance के official website पर दिये गए calculator पर करके दिखाया गया है जहां maturity benefit policy holder के उम्र पर depend करता है यदि policy holder की उम्र कम है तो उसका maturity benefit जादा होगा और यदि policy holder की उम्र जादा है तो मिलने वाला maturity benefit इससे थोड़ा बहुत कम होता है लेकिन यहां पर जो हमें calculation सो कर देता है वैं guarantee के साथ policy term के पूरा होने पर policy holder को maturity benefit के रूप में दिया जाता है अब ज़दी आप 30,000 से अधिक रूपे जमा कर सकते हैं तो angle premium वाले option को increase करके अपनी सुरिधा अनुसा जितने भी रूपे का premium आप एक साल में दे सकते हैं उस option को select कर लेंगे यहाँ पर हमारे पास लाश्ट सीमा 56,000 रूपे का है तों 56,000 का option select कर लेते हैं अब ज़दी policy holder लगातार 7 सालों तक 56,000 रूपे का बुक्तान करता है तो policy holder के उपर 15 सालों तक 5,19,000 रूपे का बीमा चलता रहेगा और जब policy term का 15 साल पूरा हो जाता है तो policy holder को maturity benefit के रूप में 8,97,000 रूपे का बुक्तान लिखित गारंटीव के तोर पर कर दिया जाएगा इस window में जब हम थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं तो हमें यहाँ एक option मिलता है who can buy यहाँ पर हमें बताए गया है कि इस policy को लेने के लिए policy holder की minimum उम्र 18 साल और maximum उम्र 50 साल की होनी चाहिए maturity के समय maximum उम्र 50 साल की होनी चाहिए policy term 15 साल कराता है और आपको 7 साल तक premium का बुक्तान करना होता है premium का बुक्तान yearly या मन्तिली कर सकते है इस policy को लेने के लिए पर्तिवर्स कम से कम 12,000 रुपे और अधिक से अधिक 75,000 रुपे तक के premium का बुक्तान करना होता है यदि आप पर्तिवर्स 12,000 रुपे premium का बुक्तान करते हैं तो आपके उपर 75,120 रुपे का basic समध्यूर रहता है और यदि आप पर्तिवर्स लगातार 7 सालों तक 75,000 रुपे का बुक्तान करते हैं तो आपके उपर 5,28,000 रुपे का basic समध्यूर रहता है इस page में उपर दिये गए calculator की साहता से आप अपने लिए एक बैतरीन विकल्प को select कर सकते हैं आप अपनी जुरत के इसाब से जो भी premium दे सकते हैं उसका चुनाव करके आप यह calculation निकाल सकते हैं कि आपको दिये गए premium पर कितने रुपे तक का basic समस्रोड मिलेगा और maturity benefit के रूप में आपको कितने amount का बुक्तान किया जाएगा तो उम्मेद करता हूँ आपको मेरे इस वीडियो के माध्यम से SBI Life new smart समझेदी product के विशे में पूरी जानकारी प्राप्त हो चुकी होगी यदि आप लोगों को मेरे ये वीडियो पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को like करे और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूले ताकि उन्हे भी SBI Life insurance के इस unique product के विशे में जानकारी मिल सके इसे के साथ मेरे ये वीडियो समाप्त होता है आज्या लेता हूँ जाहिं जाय भारत